क्या आपको पता है कि Windows 10 यहाँ पे 71% कंप्यूटर्स में चलता है? उसके कंपैरिजन में Windows 11 यहाँ पे 23% पर है। यहाँ तक कि आज के समय में 3.43% यूजर्स ऐसे जो आज भी Windows 7 का यहाँ पे यूज करते हैं। लेकिन जब Windows के इतने पुराने वर्जन का यहाँ पे यूजर है, लेकिन ऐसा लग रहा है कि शायद Microsoft Windows 12 को निकाल सकती है। वेल, बात करें तो पुराने Windows की कहानी तो सिंपल सी है। काफी सारे लोग जो अपग्रेड करना नहीं चाहते और काफी सारे लोगों के पास पुराना सिस्टम है जो अभी भी उस सॉफ्टवेयर पे बहुत अच्छे तरीके से चलता है और उनके जितने भी काम है वो सारे हो जाते हैं। और काफी सारे लोग हैं जो नई चीज सीखना नहीं चाहते और कंपेटिबिलिटी एरर लेना नहीं चाहते, इसलिए आज के समय में भी Windows XP, Windows 7 को लोग यूज करते हैं। लेकिन वहीं बात करें तो Windows 10 मार्केट में काफी ज्यादा पॉपुलर है, मतलब कि ऑफिशियली उसका लास्ट अपडेट यहाँ पर आ चुका है और इसी के साथ ही 14 अक्टूबर 2025 को Microsoft इसका सपोर्ट ऑफिशियली एंड कर देगी। यहाँ पे देखा है तो शायद एक सही समय बनता है Windows 12 के लिए। अब Windows 12 एक ऐसी चीज है जिसे Microsoft ने अभी तक कंफर्म नहीं किया, लेकिन Windows 12 के बारे में हिंट वगैरह हमें देखने को मिलते रहे। जैसे कि बात करें Windows 12 का जो लीक्ड कोड नेम यहाँ पर एक निकल कर आया था ना, वो था नेक्स्ट वैली Prototype Design. कहा जाता है कि एक नए यूआई इन सब के साथ आपको देखने को मिलेगा, लेकिन देखा तो Microsoft काफी सीक्रेटिव कंपनी है। जब Windows 11 यहाँ पर आने वाला था तब उसके बारे में कानों कान खबर लगने नहीं थी, जबकि ऐसा बोला था Microsoft ने कि Windows 10 ही उनका लास्ट वर्जन होगा और उसके अंदर वो अपडेट्स लेते रहेंगे। लेकिन फिर एक दिन एक लीक्ड आईएसओ मार्केट के अंदर आ जाती है और उसके दो दिन के बाद Microsoft खुद उसे ऑफिशियली अनाउंस कर देते कि Windows 11 तैयार है, उसको हम यहाँ पे लाने वाले हैं और आगे चलकर उसका अपडेट आता है। लेकिन जब Windows 11 आया था तब काफी सारे लोगों को थोड़ी सी दिक्कत आई। देखो Microsoft ने तो क्लेम किया था कि Windows 11 टोटली फ्री रहेगा, कोई भी Windows 10 यूजर है वो उस पर अपग्रेड कर सकता है, लेकिन कुछ कंडीशंस लगा दी थी जैसे कि प्रोसेसर की, टीपीएम की, जिस कारण से काफी सारे पुराने जो पीसी यूजर थे ना वो यहाँ पे Windows 11 के ऊपर अपग्रेड नहीं कर पाए, क्योंकि उन्हें ऑफिशियल रूप से अपडेट यहाँ पे प्रोवाइड नहीं किया गया। अब देखो Windows 12 बनाने के one of the biggest reason यहाँ पर Microsoft निकल कर आता है वो आता है ARM चिप्स का, यानी कि आज के समय में एप्पल सिलिकॉन की जो सक्सेस है वो AMD ने भी देखी है और इंटेल ने भी देखी है, वो भी अपने खुद ARM चिप्स पे काम कर रहे हैं। इसके साथ ही Microsoft खुद ARM चिप्स पे यहाँ पे काम कर रही है और खुद की Microsoft Silicon भी बना रही है, यानी कि जैसे एप्पल सिलिकॉन आती है ना और चाहती है कि एक पूरा ऑपरेटिंग सिस्टम वो इस तरीके से रीडिजाइन करे ताकि वो परफेक्ट तरीके से यहाँ पे चले, यानी कि नए चिप नए आर्किटेक्चर पे चले और उसके अंदर मैक्सिमम से मैक्सिमम पावर निकाले। और एक डिफरेंशिएटिंग फैक्टर करने के लिए ऑब्वियसली Windows 12 यहाँ पर आएगा। और ये बात आज की नहीं, ये बात हम काफी लंबे समय से सुन रहे हैं, क्योंकि काफी सारी कंपनीज ने एप्पल की इनिशियल सक्सेस देखी और एक ऐसे ही रिवोल्यूशन हम लोग एक पीसी इंडस्ट्री के अंदर भी देखेंगे आने वाले कुछ सालों के अंदर। और हो सकता है कि Microsoft वाले अपना खुद का डिजाइन, खुद का आर्किटेक्चर या खुद का ही प्रोसेसर यहाँ पर निकाल दे, जिसका बेनिफिट यहाँ पर मिलेगा कि आपको बेटर एफिशिएंसी मिलेगी, बैटरी लाइफ ज्यादा मिलेगी, हीटिंग कम होगी और जो पुराने ट्रेडिशनल x86 आर्किटेक्चर था ना उससे एक नया बड़ा लीप यहाँ पर देखने को मिलेगा। ये देख के लगता है कि शायद Microsoft ने इसे 2024 में से अनाउंस कर सकती, यानी कि अपना खुद का सिलिकॉन भी लिया है प्लस अपना Windows 12 का नया सॉफ्टवेयर को भी उन्होंने अनाउंस कर दिया। लेकिन जो फुल फ्लैश रोल आउट होगा और जो डिवाइसेस होंगे वो आपको 2025 से देखने को मिले, क्योंकि ये वही एक टाइम होगा जब Windows 10 का सपोर्ट खत्म होने वाला है और डेफिनेटली Microsoft ये पुश करेगी काफी सारे जो एग्जिस्टिंग Windows 10 यूजर है वो डायरेक्टली Windows 11 को स्किप करके Windows 12 के ऊपर जाए। लेकिन सिर्फ इतनी बात नहीं होगी, Windows 12 में एक और बड़ी चीज के बारे में हिंट मिलता है और वो है AI का। अब आपको पता है कि जैसे Microsoft ने copilot बनाया, ओपन AI के अंदर इन्वेस्टमेंट करी, चैट जीपीटी की फंक्शनलिटीज को अपने अंदर ले आए और काफी सारी चीजों को इंटीग्रेट किया। लेकिन जो Windows 12 के साथ हम जो चीज एक्सपेक्ट कर सकते हैं ना वो हो सकती है डीप इंटीग्रेशन। मतलब ऐसा नहीं कि आपको सिर्फ पर्टिकुलर सॉफ्टवेयर में चीज देखने को मिल रही है या फिर आपको बिंग AI मिल गई जहां पे आपको सर्च वगैरह कर सकते हो, नहीं, जो प्रॉपर AI रहती है ना वो यहाँ पे OS के अंदर डीपली इंटीग्रेट हो जाए और इस तरीके से इंटीग्रेट हो कि ज्यादातर जो काम रहता है वो आपके पीसी के अंदर ही करे, बजाय कि जो सारा डेटा रहता है बाहर भेजने के, जिस कारण से लोगों की प्राइवेसी का भी ख्याल रखा जाएगा, प्लस आप अपनी मशीन के अंदर AI का अच्छे तरीके से यूज कर पाएंगे। देखो Microsoft AI पे बहुत काम कर रही है, ओपन AI, चैट जीपीटी, इन सबसे उन्होंने बहुत ज्यादा बेनिफिट उठाया, लेकिन अब उसे नेक्स्ट लेवल पे ले जाने की चीज है। और जैसा कि हमने Microsoft के देखा है वो अपने हर प्रोडक्ट के अंदर AI को इंटीग्रेट कर रहे, चाहे वो ऑफिस हो या बिंग हो। Windows 11 में भी अपडेट्स वगैरह कुछ निकाले ऐसे, लेकिन हो सकता है कि Windows 12 में इस चीज को डीपली इंटीग्रेट किया जाए। और अगर इतने बड़े चेंजेस अगर Microsoft Windows में अगर करने वाला है तो डेफिनेटली उसे Windows 11 नाम रखेगा नहीं, उसको एक नाम चेंज करेगा और Windows 12 यहाँ पर आपको देखने को मिल सकता है, यानी कि एक नए कंसेप्ट के साथ एक पूरा का पूरा नया Windows। लेकिन लगता है कि काफी अर्ली फेज में और शायद हमें अगले साल तक इंतजार करना पड़ेगा ऑफिशियली Microsoft से कि कब वो इस चीज को यहाँ पे निकालते हैं। इसके साथ ही ऐसा भी हो सकता है कि Windows 12 का इस तरीके से ख्याल रखा जाए कि इसे नए हार्डवेयर पर भी चलाया जा सके प्लस पुराने हार्डवेयर पर भी, यानी कि जो Windows 11 के यूजर्स है उनको भी Windows 12 पे पुश किया जाएगा। और हो सकता है कि इसके साथ ही ये भी एक फ्री अपग्रेड के तरीके से, क्योंकि Microsoft का Windows 10 से यहाँ पे एक सीन चल रहा है कि पहले जहां वो हर अपग्रेड के पैसे लेते थे, इस बार जो अपडेट है वो फ्री में देते हैं। देखते हैं कि Windows 11 के किन यूजर्स को यहाँ पे फ्री में देखने को मिलता है। और ये भी देखने वाली बात हो कि ARM design के साथ जो Microsoft अपना Windows 12 बना रही है वो मार्केट में कैसा परफॉर्म करता है। लेकिन आपको एक बात बता सकता हूँ, आने वाले जो कुछ साल होंगे ना पीसी इंडस्ट्री के लिए काफी इंटरेस्टिंग होने वाले, यानी कि नया ऑपरेटिंग सिस्टम, नए टाइप के प्रोसेसर, नया डिजाइन, काफी सारी चीजें देखने को मिलेंगी जो पिछले काफी लंबे समय से यहाँ पे मिसिंग। देखते हैं Windows 12 इस चीज को कैसे लेके आगे बढ़ता है। बाय द वे क्या लगता है आप लोगों को, क्या Windows 12 आएगा यहाँ पे और क्या Microsoft उसे फ्री में देगी? ये बात नीचे कमेंट बताओ। थैंक यू आपका वीडियो देखने के लिए। मैं आपसे मिलता हूँ नेक्स्ट वन के अंदर। Good bye.